है अगर आपने इस थामनेल के ऊपर क्लिक किया तो आप जरूर से नतिंग स्मार्टफून का वेट कर रहे हो गए और कुछ लोगों को यह नम नयाभी लगेगा कि नतिंग यह कैसा स्मार्टफून इसी नतिंग स्मार्टफून की बारे में सारी डीटेल आपको इस वीडियो म को लेकर इसी कि आपको सारी डीटेल इस वीडियो में मिल जागी तो नमिश्किया दूस्तों मेरा नाम है और आपको बता दिया है पहली बात हो कि नतिंग कंपनी के जो फाउंडर है जिसका नाम रहेगा Nothing Phone 1 यह एक Android smartphone होने वाला है और हो सकता है इसका competition हमें OnePlus के smartphone से देखने को मिले इसमें Nothing अपना खुद का OS लाने वाला है Nothing OS के नाम से Nothing Phone का जो design रहेगा वह है अभी तक कि हमें सारे smartphone में सबसे जादा unique देखने को मिलेगा इसमें अगर back side में आप देखें तो इसमें आपको लोगों भी थोड़ा अलग तरीके के दिखाई देगा आपने शायद ही इसी तरीके का smartphone अभी तक देखा होगा एक new look के साथ Nothing का smartphone आने वाला है जिस तरीके की design अभी तक कोई भी smartphone नहीं दी होगी इसमें आपको back में दो camera देखने को मिलेंगे OS का मैंने बताई दिया कि Nothing अपना खुद का operating system इस स्मार्टफोन के साथ launch करेगा जो की काफी जाता fast clean और smooth रहने वाला है इसमें आपको फाल्दू के applications देखने को नहीं मिलेंगे काफी सारे जो company provide करेगी वही आप लोग को इसमें applications देखने को मिलेंगे साथ ही इसमें आपको तीन साल का OS update मिल जाता है चार साल के इसमें आपको security update देखने को मिलेंगे और भी काफी सारे features इस Nothing phone में आपको देखने को मिलेंगे Nothing phone 1 में मैंने एक चीज notice करी कि इसमें आपको जो camera का जो logo दिखाई दे रहा है वह एक अलग design का है हो सकता है इसमें आपको next level की camera quality भी देखने को मिलें हो सकता है यह Nothing का खुद का camera application हो और guys अगर मैं इसकी performance की बात करूँ तो इस smartphone में आपको processor मिलने वाला Qualcomm का अगर यह smartphone flagship होता है तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 888 series का processor देखने को मिलेगा अगर यह smartphone एक budget होता है तो इसमें आपको थोड़ा छोटा processor देखने को मिल सकता है अगर company इसे flagship smartphone बनाना चाहेगी तो हो सकता है इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 8Gen1 का processor भी देखने को मिले तो company की तरफ से जो details आई है उनके base पर यह smartphone गर्मियों में launch होने वाला है हो सकता है आने वाले एक दो महीने के अंदर हमें यह smartphone देखने को मिल जाए और इस smartphone से related जो भी details रहेगी मैं आपको दे दूँगा इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके घरू जाना